Hello Everyone, Welcome to Online Study Point दोस्तों सबसे पहले तो एक महतुपूर्ण सूचना कि सर की तब्य थोड़ी ठीक नहीं होने के कारण वो आज की Current Affair की Class नहीं ले पा रहे हैं जैसे ही उनकी तब्य ठीक होती है एक दो दिन में वो वापस से आप लोगों की सुबा की Current Affair की Class लेंगे तो परिसान होने की कोई जरूरत नहीं है दोस्तों आज की इस वीडियो में हम 31 अगस्ते से जितने भी Current Affair के Question बन सकते हैं सबको डिटेल में डिसकस करेंगे और Extra Fact भी जानेंगे सारे ही Question important है इसलिए वीडियो अंते तक जरूर देखिएगा और अभी तक ही दिए आप लोगों ने Online Study Point को सबस्क्राइब नहीं किया है तो फटा-फट से सबस्क्राइब कर लेजे ताकि आप लोगों को नए वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके और आप इस वीडियो की PDF टेलिग्राम से भी प्राप्त कर सकते हैं तो चले स्टार्ट करते हैं हमारा पहला महतुपूर कोस्चन हाल ही में भारत की पहली बैटरी चालित सिटी बस सेवा का शुभारंब कहां किया गया है मैंने आपको कई बार बताया है जहां कहीं भी पहला वर्ड जुड़ जाता है वह question अपने आप में ही important हो जाता है तो यहाँ पहली battery child city bus सेवा शुरू की गई है गुजरात के गांधी नगर से और गुजरात के गांधी नगर से आपको क्या याद आता है हमारे जो ग्रह मंत्री हैं क्या नाम है उनका अमिज शाह जी अमिज शाह जी का निर्वाचन छेतर है गुजरात का गांधी नगर और यहीं पर भारत की पहली battery child city bus सेवा शुरू कर दी गई है मैं आपको गुजरात के बारे में कुछ extra facts बता देती हूँ सबसे पहले तो गुजरात की मुख्य मंत्री कौन है तो गुजरात की मुख्य मंत्री है विजय रूपार्णी यहां के governor important है क्योंकि अभी हाली में न्युक्त हुए है तो गुजरात की governor का नाम है आचारी देवरत यह आप याद रखिएगा और गुजरात से related मैं कुछ current affair के question आपको बता दूँ आप लोगों ने सुने ही होगा हाली में गुजरात में भारत के पहले dinosaur park का उदगाटन किया गया है यह भारत का पहला dinosaur park है इसलिए important है और गुजरात के कुछ important national park है जो अकसर competitive exam में पूछे जाते हैं जैसे कि Girvan National Park, Marine National Park, Black Buck National Park यह सारे national park है गुजरात में तो यह सब आप याद रखीगा और एक मैं आपको current affair का question बता दू हाली में नीती आयोग द्वारा जारी समग्र जल प्रबंधन की एक report जारी की गई है जिसमें गुजरात सीर्स पर रहा नीती आयोग ने क्या जारी किया है नीती आयोग ने कि नरेंद्र मोदी है नीती आयोग के अध्यक्ष जो नीती आयोग है इसकी फुल फॉर्म क्या होती है नीती आयोग की फुल फॉर्म होती है National Institute of Transforming India और यह योजना आयोग के स्थान पर 2015 मिलाए गया था इसके जो उपाध्यक्ष है राजी उकुमार इनका कारिकाल बढ़ाया गया है राजी उकुमार है उपाध्यक्ष और नीती आयोग के CEO कौन है तो नीती आयोग के CEO है अमिताप कांत और नीती आयोग नहीं समग्र जल प्रबंधन की एक रिपोर्ट जारी की है तो इस कोस्चन से हमको इतनी सारी जानकारी मिल जाती है Next question है कौन सी airline अपनी उडान में एकल उपयोग होने वाले प्लास्टिक के उपयोग पर प्रतिबंध लगाएगी तो उस airline का नाम क्या है उसका नाम है Air India Air India अपनी उडान में एकल उपयोग वाले प्लास्टिक के उपयोग पर प्रतिबंध लगाएगी और यह प्रतिबंध कब से लगाएगी तो यह लगाएगी दो अक्टूबर से अभी आप सभी जानते हैं दो अक्टूबर को महात्मा गांधी की 150 वी जयनती मनाई जानी है और इसी के उपलक्ष पर जो एयर इंडिया है वह एकल उपयो है अश्वणी लोहानी जो अश्वणी लोहानी है वह पहले रेलवे बोर्ड के अध्यक्ष थे लेकिन रेल वे बोर्ड के तो आपको कुछ extra fact बता देती हूँ जैसे कि Air India की स्थापना कब हुई थी तो Air India की स्थापना हुई थी 15 October 1932 को लेकिन इसका संचालन जो है 29 जुलाई 1946 से स्टार्ट हुआ आप जरूर याद रखीगा और इसका मुख्याले कहा है तो इसका मुख्याला है दिल्ली में और इसकी स्थापना की किस ने थी तो इसके संस्थापक थे JRD Tata और इसके MD कौन है अभी मैंने बताया है अश्वनी लोहानी है Air India के MD ये भी आप याद रखीगा चलते हैं अगले प्रश्नी की तरफ हमारा next question है नवीनतम बाल कल्याण सूचकांक में कौन सा राज्य पहले स्थान पर रहा तो अभी हाल ही में बाल कल्याण सूचकांक जारी किया गया है जिसमें की केरल रहा पहले स्थान पर इसमें केरल तो पहले स्ठान पर रहा, दूसरे स्ठान पर कौन रहा? तो दूसरे स्ठान पर रहा तमिल नाडू और तीसरे स्ठान पर रहा हिमाचल प्रदेश तो तीनों ही रैंकिंग मैंने करम से लिख दी हुँ, आप जरूर याद रखिएगा और केरल की बात आई है तो केरल की मुख्य मंत्री कौन है केरल की मुख्य मंत्री है पिन्रई विजियन और यहां के राज जिपाल कौन है केरल के राज जिपाल है पी सदा सिवम यह आप जरूर याद रखिएगा और अक्सर कॉम्ट्यूटी एक्जाम में पूछा जाता है कि घाटी कहां है यहनकी silent valley तो silent valley है केरल में और पेरियार राश्टियुद्यान silent valley राश्टियुद्यान अन्नामुदी राश्टियुद्यान यह सभी है केरल में इस से related में आपको एक current affair का question बता दू हाल ही में भारत का पहला space tag park केरल में खोला गया है most important है जुलाई की न्यूस थी है आपसे पूछा जाये दी कि भारत का पहला space tag park कहां खोला गया है तो वह केरल के तिरू अनंत पूरम में ही खोला गया है तो आप जरूर याद रखेगा और आप लोगों ने सबरी माला मंदिर का मुद्दा जरूर सु गया है तो यह मिला है तमिल नादू के दोनों प्रोड़क सा और इन्हें अभी आली में जी आइटे mechanism दी जरूट सकते हैं जिसे कि करनाटक की कुर्ग अटैनी और सिर्सी सुपारी इन दोनों को GI टेक दिया गया था ओडिसा के कंधमाल हल्दी और रस गोला को GI टेक दिया गया था ध्यान दीजे मैंने कहा रस गोला एक होता है रस गोला जो रस गोला है यह ओडिसा की एक मिठाई है जबकि जो रस गोला है वह पस्चिम मंगाल का एक प् और बिहार के भी चार प्रोड़क्ट हैं जिने हाली में GI tag दिया गया है वो प्रोड़क्ट कौन-कौन से हैं मगी, पान, शाही, लिची, भागल, पूर, जरदालू और कट्रानी राइस तो इन चार प्रोड़क्ट को GI tag दिया गया है और यह बिहार से रिलेटेड हैं यहाँ प्याद रखिएगा और सबसे पहले GI tag किसे दिया गया था तो 2004 में दार्जिलिंग की चाय को सबसे पहले GI tag दिया गया था और GI की फुल फॉर्म क्या होती है जियो ग्राफिकल इंडिकेशन टैग यह भी आप याद रखिएगा नेश कोस्चन है हाल ही में कौन यूई एफे के प्लेयर आफ दे एर के पुरुसकार जीते हैं मतलब कि इन में से कौन है जिने यह आवार्ड मिला है तो यह है विर्गिल इन्होंने यह अवार्ड अपने नाम किया है बात यहां पर यूई एफे की आई यह तो इसका फुल फॉर्म होता है इसका फुल फॉर्म होता है यून iов European Football Association इसकी स्थापना कभी थी तो इसकी स्थापना हुई थी पंद्रह जून 1954 में और इसका मुख्याला कहां है तो इसका मुख्याला है Neon Switzerland तो ये भी आप याद रखिएगा फिर नेश कोस्चन है हाल ही में राश्टपती रामनात कोविंद को किस देश ने सर्वोच्च सम्मान Grand Order of Tommy Slav से सम्मानित किया है तो यह सम्मानित किया है Croatia ने और क्यों सम्मानित किया है तो भारत और Croatia के बीच में संबंधों को और आपसी सहियों को बढ़ावा देने में योगदान देने के लिए इन्हीं सवाड से नवाजा गया है तो यह आप याद रखिएगा यह प्रदान किया गया है Croatia के द्वारा तो बात यहाँ पर Croatia की आई है तो Croatia की Capital क्या है जाग्रव और Croatia की Currency क्या है Croatian Kona तो यह भी आप याद रखिएगा और मैं आपको एक Current Affair से एक Question बता दूँ आप लोगोंने Luca Modric का नाम जरूर सुना होगा तो जो Luca Modric है वो Croatia से बिलॉंग करते हैं मैंने इनका नाम क्यों बताया क्योंकि इसी वर्स Luca Modric को Balland Dior खिताब से सम्मानित किया गया था Luca Modric को किसे सम्मानित किया गया था? Balland Dior खिताब से यह Football का एक प्रतिष्ठित Award है इसलिए नाम आप जरूर याद रखिएगा Next Question है कौन सा देश 2020 FIFA Under 17 महिला विशुकप की मेजबानी करेगा? तो इसकी मेजबानी करेगा अपना देश भारत और बात यहाँ पर FIFA की आई है तो FIFA का Full Form क्या होता है? FIFA का Full Form होता है Federation International The Football Association इसकी स्थापना कब हुई थी? तो इसकी स्थापना हुई थी 1904 में और इसका मुख्याले कहां है? तो इसका मुख्याले है Zurich, Switzerland में और इसके head कौन है? तो इसके head important है क्योंकि इनका कारिकाल बढ़ाया गया है इनके head है ज्यानी इंफैनिटो यह नाम आप याद रखिएगा और एक चीज अभी हाल ही में FIFA ने ranking जारी की थी और FIFA ranking में इंडिया का कौन सा इस्थान है? तो इंडिया की ranking है 103 तो यह भी आप या का इस्थान ही राश्ट्पति और शित का näborस नारो ब्राजिल के राश्ट्पति है यह इसी व्र्स बने है इसलिए मैंने इनका नाम in प्रधान मंत्री बने हैं क्या नाम है बोरिस जॉंसन तो इतने सारे फैक्ट आपको इस प्रशन से मिल जाते हैं नेस्ट कोश्चन है, हाल ही में किस खिलाडी ने क्रिकेट से सन्यास की घोष्ण की है, तो यह घोष्ण की गई है अजन्ता मेंडिस के द्वारा, और यह अजन्ता मेंडिस किस कंट्री से हैं, तो यह श्री लंका से हैं, श्री लंका से हैं, बिलॉंग करते हैं, फर्स्ट आप्शन में मैंने लिखा एलिस्टर कुक इनका नाम क्यों important है क्योंकि एलिस्टर कुक को ही अभी नाइट हुट की उपाधी से सम्मानित किया गया है इनका नाम important है आप जरूर याद रखेगा और सन्यास लेने की बात आई है तो एक recent का नाम है शोयब मलिक शोयब मलिक ने हाल ही में cricket से सन्यास लिया है और यह किस country से हैं यह हैं पाकिस्तान से तो यह दो current नाम है आप याद रखिएगा और अमबाती राइडू ने भी सन्यास की घोशना की थी next है हाल ही में जारी ATP ranking में कौन पहले स्थान पर रहा तो सबसे पहले तो ATP की full form इसका full form होता है Association of Tennis Professions और इस ranking में पहले स्थान पर रहे Novak, Jokovic, दूसरे स्थान पर Raphael, Nadal और तीसरे स्थान पर Roser, Federer और ATP ranking की बात आई है तो मैंने भी बता है इसका full form है Association of Tennis Profession इसके स्थापना हुई थी 1972 में और इसके अध्यक्ष कौन है तो इसके अध्यक्ष है Chris Carmode कौन है Chris Carmode यह आप जरूर याद रखिएगा फिर कल की क्यूस का answer हाल ही में IAF की पहली महिला Flight Engineer कौन बनी है IAF यानि की Indian Air Force और इसकी पहली महिला Flight Commander बन गई है Salija धामी कई जगा यहाँ S धामी भी लिखा रहता है इनका नाम आप याद रखिएगा Important है और अवनी चतुरवेदी कौन है तो अवनी चतुरवेदी Fighter प्लेन उड़ाने वाली पहली महिला है इनका नाम आप याद रखिएगा और हीना जैसवाल कौन है तो हीना जैसवाल पहली महिला Flight Engineer है और Tanya Sanyal कौन है तो यह है Firefighter प्लेन उड़ाने वाली पहली महिला तो यह चारो नाम important है आप ज़रूर याद रखिएगा और बात यहाँ पर Indian Air Force की आई है तो इसकी स्थापना कब हुई थी इसकी स्थापना हुई थी 8 October 1932 को और इसका मुख्याले कहा है दिल्ली में यह भी आप याद रखिएगा अब आपके लिए आज का सवाल हाली में किस देश ने व्यापारिक तोर पर 5G Mobile Network लाँच किया है इसका जो भी आंसर आप कमेंट बॉक्स में जरूर बताईएगा I hope यह वीडियो आप लोगो पसंद आया है मैं सर्ज इतना अच्छा तो नहीं पढ़ा सकती लेकिन मैंने कुछ extra factor कवर करने की कोशिस की है I hope यह वीडियो आप लोगो पसंद आया होगा आप लोगों के कमेंट्स मेरे मायने रखते हैं इसलिए कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर दीजेगा और इस वीडियो को शेर जरूर करिएगा तो आज के लिए इतना ही अनलाइन स्टेडी पॉइंट को लाइक शेर सब्सक्राइब करना बिलकूल मत भूलिएगा थैंक यू सो मच